आज मैं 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 आप से डिसकस करने वाला हूँ एंबी की नए नोटीस के बारे में आप सबने देख लिया होगा काफी जादा confusion यह काफी जादा debate ongoing है within आपके almost one hour से कि exactly क्या नया चींज आया है अलग-अलग चीजें discussion की जा रही है paper के label को भी define किया जाए आप पेपर बहुत जागर difficult हो जाएगा so mainly इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपसे मैं comparison करने वाला हूँ कि PG 23 के examination और PG 24 के examination में क्या एक नया चेंज आया या जो notice आई है उसकी exactly meaning क्या है आपकी exam pattern में क्या चेंज है और इससे आपकी preparation या इससे आपकी जो भी ongoing preparation उस पर कैसे एफेक्ट परने वाला है as well as अगर आपके पास already sufficient time में अभी आप अपने mental level को कैसे ready कर सकते हैं इन तमांग कीज़ों के बारे में उससे पहले में बता दो if you new on this channel if you haven't subscribed to our YouTube channel admission media तो subscribe पर के लखे सकते हैं साथ में हमारा telegram channel admission media अभी join कर लें बात करूं समय की तो already अमिन जो notification आई है कुछ important changes किये गया है मिलनी आपके examination को यानि कि जो आपका में 40 question होंगे in each section there will be a 40 question and time limit की बात करूं तो 42 minute हर question paper मिन हर section के लिए दिया जाएगा total timing की में बात करूं या total question की पहले में बात करूं तो total question अभी भी आपके 200 रहेंगे question में कोई change नहीं किया गया है timing की में बात करूं हर section में 40 question 42 minute हर section के लिए मतलब की overall अगर मैं timing बात करूं तो 210 minute अभी भी आपको मिलेगा last year भी मिलाता बात करूं again की timing total 3 hour 30 minutes last year भी आपको मिलाता इस session में भी आपको मिलेगा जो बड़ा change आया या जो सबसे बड़ी change की गई है वो आपकी section divination में की गई हर section automatically change होगा मतलब की पहले आपको last year क्या था कि आपको complete 200 question on the spot open कर दिये गयते आप next कर करके जो भी wish करते थे उसको आप select कर सकते थे इस session में या PG24 में ऐसा नहीं होगा PG24 में हर section के लिए time fix है मतलब की जब आप login करोगे तो आपके लिए section A open किया जाएगा 42 minute के लिए आपको section A ही open रहेगा whether आपको अपना section A पर expand करना है जो भी 40 questions रहेंगे उनको आपको select करना है उनको answer करना है as well as अगर आपको modify भी करना है तो इसके लिए भी आपको 42 minute के अंदर ही करना है मतलब कि almost इसके लिए 38 minute अगर मैं tips की बात करूं तो 35 to 38 minute में अपना section A complete कर लिजे चार से पांच या छे मि अपने revision के लिए क्योंकि एक बार section A का time over हो गया तो again आप section A पर jump नहीं कर सकते हो मतलब कि आपने section A दिया इसके बाद 42 minute के बाद automatically आपको कुछ नहीं करना है automatically software आपको section B पे jump कर देगा अब section B पी अगर आप आ गए हो section B पे आ गए है तो reverse आप section A पे नहीं जा सकते हो नहीं आप section C open कर सकते हो जब तक कि आपका again 42 minutes ना over हो जाए मतलब कि आपको time bound कर दिया गया है एक section के अंदर यहां पे जो सबसे बड़ा effect होगा वो यह होगा कि ब प्रोल करनी होगी जिससे आपका अगला section ना खराब हो क्योंकि अगर ऐसा होता है तो पूरा PG 24 का paper ही खराब कर दोगे आप जो आपको नहीं करना है mentally खुद को prepare करिए automatically section upload होगे आपके मतलब कि section आपके लिए पहले open होगा 42 minutes दिया जाएगा आपके पास sufficient time रहेगा चीजों आपको review करनी के लिए सारी questions को answer करने के लिए आप select कर सकते हो कौन सा question आपको review करना है 42 minutes end होने से पहले ही वह questions आपको review कर लेने है correct कर लेने है सब्सक्राइब करना होगा मतलब कि एक समय पर आपको एक ही सेक्षिन पर काम करना होगा एक ही सेक्षिन को एंसर करना होगा कर सकते हो यह बहुत बड़ा चेंज आया है बाकी सारी चीजे सेम है कोई भी डिफ्रेंस नहीं की गई है कोई भी चीजे नहीं चेंज नहीं की गई है सिर्फ सेक्षिन वाइज टाइम बॉंडेशन किया गया है यह में आपके पेपर के सिक्यूरिटी और इन्हांस करने के लि क्योंकि multiple calls आ रहे होंगे आपको अभी तक मैंने previous भी बताया था कि बहुत बड़े चेंज आएंगे एक स्लाइट चेंज अभी आपको देखने को मिला है wait for the counseling session बहुत biggest change किये जाएंगे मैंने session के स्टार्टिंग में आपको बोला था seat booking और blocking के लिए भी मैंने आपको बताय होगी कोई भी अगर आपको claim कर रहा है कि paper manage कर लेंगे believe me बिल्कुल भी नहीं पॉसिबल है नए changes क्या है वो हमेने already clear कर दिये इसके अलाब भी अगर आपको कोई question है कोई भी query है तो आप नीचे दुए WhatsApp नमबर पर मुझे connect कर सकते हो आप मुझे WhatsApp मैसेज करिए reply जरूर मिल हो सकता है calls अभी ना लगें क्योंकि अभी हम currently active नहीं है अपने places पर but by the 15th में हम अपने offices पर अवलेबल हो जाएंगे मिटिंग करने के लिए आप आते हो तो आप without any doubt 15 to 16 में से आप हमारे appointments लेके बैंगलोर और पूने हम से विजिट कर सकते हो बागी details के लिए आप नीचे दुए WhatsApp नमबर पर मुझे connect करिए thank you and thank you so much for watching this video